हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NIOS class twelfth mass communication subject जिसका कोड 335 है। इसके सॉल्व प्रैक्टिकल के बारे में आज की वीडियो हमारी जो है इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि NIOS related all latest updates जो है आपको हमारे चैनल पे टाइम टू टाइम मिलती रहती है, जिससे कि आप लोग हमेशा अपडेटेड रहते हो। क्लास टेन या ट्वेल्व में Admission लेना चाहते हो तो भी आप हमसे कांटेक्ट करके अपना Admission करवा सकते हो, ठीक है। और अगर आप लोगों को सॉल्व प्रैक्टिकल वगैरह, hand written practical, TMA notes चाहिए तो आप फीस को पे करके ले सकते हो हमारे चैनल से कांटेक्ट करके। सभी चीज़ें जो है आपको बेस्ट मिलती हैं और अच्छे मार्क्स भी आपके आते हैं। अब बहुत सारे बच्चे जो है पूछते हैं कि मैम हमारा प्रैक्टिकल क्या पर ईयर चेंज होता है? नहीं, आपका प्रैक्टिकल तब तक चेंज नहीं होता है जब तक आपका सिलेबस चेंज नहीं होगा, ठीक है। अगर अप्रैल सेशन में एग्ज़ाम दोगे तो भी आप ये प्रैक्टिकल बना सकते हो, चाहे अक्टूबर में दो तो भी आप ये प्रैक्टिकल बना सकते हो, ऑन डिमांड के लिए प्रिपेयर हो रहे हो तो भी आप ये प्रैक्टिकल बना सकते हो। आप जब भी NIOS में अपना एग्ज़ाम दोगे हमारी वीडियो से देख करके अपना प्रैक्टिकल बना सकते हो। पब्लिक एग्जामिनेशन वाले हो तो भी, ऑन डिमांड वाले हो तो भी, गारंटेड है आपके फुल टू फुल मार्क्स ही आएंगे, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब बहुत सारे बच्चे जो है पूछते हैं कि मैम मास कम्युनिकेशन सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल कितने मार्क्स का है, कितने मार्क्स हमें लाने हैं जिससे हम पास हो जाएंगे। तो जैसे कि आपका मास कम्युनिकेशन का जो प्रैक्टिकल है वो आपका ट्वेंटी मार्क्स का है, ठीक है। तो आपको थर्टी थ्री परसेंट लाने हैं तब जाकर के आप अपने प्रैक्टिकल में पास हो जाते हो। अब थर्टी थ्री परसेंट कितने हुए, तो सेवन मार्क्स आपको लाने हैं तब जाकर के आप अपने प्रैक्टिकल में पास हो जाते हो, ठीक है। दूसरा डाउट ये है कि प्रैक्टिकल फ़ाइल किस तरीके की आपको लेनी है। तो आपको दो तरीके की फ़ाइल आपके स्टेशनरी शॉप पे मिल जाती है, एक लूज शीट वाली प्रैक्टिकल, दूसरी नोटबुक वाली, जिसमें वन साइड जो है आपका वाइट पेज रहता है, दूसरी साइड लाइनिंग वाले पेजेस रहते हैं। वाइट साइड वाले पेजेस पे आपको पिक पेस्ट करनी है, लाइनिंग वाले पेजेस पे आपको लिखना रहता है, ठीक है। I hope इतना जो डाउट है आपके मन में वो क्लियर हो गया होगा। अब लिखना जो स्टार्ट करना है आपको सर्टिफिकेट से लिखना स्टार्ट करना है। बोल्ट वाली जो चीज़ें हैं आप लोग जो है ब्लैक पेन से लिखोगे, विदाउट बोल्ट वाली जो चीज़ें हैं इसे आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। इस बात का आप लोग ध्यान रखना। रेड पेन गलती से भी नहीं यूज़ होना चाहिए, नहीं तो टीचर्स आपके फाइल को चेक नहीं करेंगे। यहाँ पे भी जैसे कि एक्नॉलेजमेंट भी दिया हुआ है, बोल्ट करके दिया है, तो इसे आप लोग ब्लैक पेन से लिखना, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें ब्लू पेन से आप लोग लिखोगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो हैं अपने डाउट्स कमेंट में पूछते हो, तो आप लोग पहले वीडियो को देखा करो विदाउट स्किप किए, ठीक है। अगर फिर भी कोई चीज़ समझ नहीं आती तो मैं आपको जो डाउट है आपका क्लियर करूंगी, ठीक है। लेकिन वीडियो विदाउट स्किप किए देखो आप लोग पहले। अब जैसे कि यहाँ पे इंडेक्स दिया गया है, ये आपके फाइल का सबसे मेन पार्ट होता है, ठीक है। और जितनी भी चीज़ें आप लोगों को दी गई हैं, अगर ये चीज़ें आप लोग अच्छे तरीके से बनाते हो प्रॉपर वे में तो आपके मार्क्स पूरे के पूरे आते हैं, ठीक है। यहाँ पे टोटल मैं आप लोगों को जो है टेन प्रैक्टिकल दे रही हूँ, ठीक है। इतना लिखना आप लोगों के लिए इनफ रहता है, इससे ज़्यादा लिखने की नीड आपको नहीं होती है। इसी में आपके जो है मार्क्स पूरे आते हैं, ठीक है। जैसे दिया है सेम एज it is आप लोग अपनी फाइल में कॉपी करते हुए चलोगे, ठीक है। और भी कोई डाउट अगर आपके मन में है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। लेकिन आप लोग पूरी वीडियो को पहले देखा करो विदाउट स्किप किए, उसके बाद कोई भी क्वेश्चन करो तो मैं उसका आंसर आपको दूंगी। लेकिन आप लोग विदाउट वीडियो देखे आप लोग कमेंट करना स्टार्ट करते हो। प्रैक्टिकल वन यहाँ पे जैसे कि बोल्ड करके दिया ही हुआ है तो आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है, इंट्रोडक्शन वगैरह क्या है, ये सारी चीज़ें इसमें जो है मेंशन करके आप लोगों को दी जाती हैं, जिससे कि आप लोगों की जो भी चीज़ें दी हैं वो सारी चीज़ें अच्छे तरीके से प्रॉपर वे में हम लोग देते हैं, जिससे कि आप लोगों के मार्क्स जो है काफ़ी अच्छे आते हैं, ठीक है। प्रोसीजर क्या है, ये सारी चीज़ें अच्छे से मेंशन की हुई हैं, प्रोसेस वगैरह क्या है, ठीक है। जैसे दिया है सेम एज it is आप लोग प्रैक्टिकल फाइल में कॉपी करते हुए चलोगे, ठीक है। और भी किसी तरीके का डाउट अगर है तो आप लोग पूछ सकते हो, लेकिन जितने आप लोगों के डाउट रहते हैं वो सारे डाउट मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि प्रैक्टिकल टू है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग नीचे से लिखना क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे जिस तरीके से दिया गया है सेम एज it is आप लोग कॉपी करते हुए चलोगे। अब दूसरा जो डाउट होता है बच्चों के मन में कि प्रैक्टिकल के जो मार्क्स हैं मैम किस तरीके से मिलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है फिफ्टी परसेंट जो आपका होता है वो होता है फॉर्मेटिव का। अब आपके मन में डाउट रहेगा कि मैम फॉर्मेटिव क्या है। आपके जो फाइव पीसीपी क्लासेस आप लोग अटेंड करते हो, ठीक है, उसके मार्क्स आपको दिए जाते हैं फिफ्टी परसेंट, ठीक है। जिनके यहाँ क्लासेस होती हैं वो अपने स्टडी सेंटर वालों से पूछ के ये क्लासेस ले लें। अगर आपके स्टडी सेंटर वाले बोलते हैं कि ये क्लासेस हम नहीं करवाते तो आपको टेंशन लेनी नहीं है, वो आपके जो मार्क्स हैं ऐड कर देते हैं, ठीक है। दूसरे फिफ्टी परसेंट जो है आपके सबमेटिव के होते हैं। अब सबमेटिव क्या है, तो जो फाइल आप लोग प्रैक्टिकल की बना के अपने स्टडी सेंटर में एग्जाम वाले दिन सबमिट करते हो, ठीक है, उसे बोलते हैं सबमेटिव। और वहाँ पे आपका जो है वाइवा होता है और रिटर्न में आपके दो चार क्वेश्चन बेसिक से पूछते हैं आपके सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग, उसके जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको दिए जाते हैं, ठीक है। अब इतना जो डाउट है आप लोगों का क्लियर हो गया होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसी चीज़ को लेकर के ज़्यादा परेशान रहते हैं, जो कि मैंने इस वीडियो में पूरी तरीके से आपका जो डाउट है वो क्लियर कर दिया है, ठीक है। ये जितनी भी पिक्स हैं स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना आप लोग, ठीक है। आप लोगों को क्या है ये पिक पेस्ट करनी होगी, ये वाइट साइड वाले पेजेस पे आपको ये जो पिक है आपको पेस्ट करनी है। स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी लेते चलना, नहीं तो जो है आप लोगों की वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी होती चली जाएगी, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जितने भी पिक्स हैं स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी आप लोग ले लो, ठीक है। और ये सारी प्रिंट आउट निकलवा के आप लोगों को वाइट साइड वाले पेजेस पे पेस्ट करनी है।
जितनी भी चीज़ें आपके प्रैक्टिकल फाइल में NIOS के गाइडलाइंस अकॉर्डिंग होनी चाहिए वो सारी चीज़ें इसमें हम लोग मेंशन करके आप लोगों को देते हैं ताकि आपके मार्क्स अच्छे आएँ, ठीक है। यहाँ पे प्रैक्टिकल थ्री बोल्ट की हुई चीज़ें, जैसे कि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव, इंट्रोडक्शन क्या है, ये बोल्ट की हुई चीज़ें हैं तो आप लोगों को ब्लैक पेन से लिखना है। विदाउट बोल्ट वाली जो चीज़ें लिखी हैं ब्लू पेन से आप लोगों को लिखना है। ये चीज़ें मैंने आप लोगों को हर बार इसलिए मेंशन की है ताकि आप लोग किसी भी तरीके की गलती फाइल्स में ना करो जिससे कि आपके मार्क्स कट हों, ठीक है। इतनी सारी चीज़ों के साथ आपको वीडियो जो है हमारी मिलती है, एंड अदर किसी भी चैनल पे आपको ये सारी चीज़ें गाइडेंस के साथ नहीं दी जाती, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल ज़रूर से हमारा सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस जो है आप लोगों को हमारे चैनल पे टाइम टू टाइम मिल जाती है और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहती है। और अगर आपके रिलेटेड कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने ये सब्जेक्ट ले रखा है तो उनके साथ भी ये जो वीडियो है ज़रूर से शेयर किया करें, ताकि वो भी स्टूडेंट जो है हमारी इस वीडियो से हेल्प ले करके अपनी स्टडी प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से कर पाएँ। टाइमली कर पाओगे तो आप लोगों के मार्क्स भी अच्छे आएंगे, क्योंकि टाइम बहुत रेयर होता है बच्चों के पास। प्रैक्टिकल फाइल्स वगैरह बनानी है, फिर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी आप लोगों को करनी रहती है, उसी के अकॉर्डिंग जो है आप लोगों की सारी चीज़ें हम लोग टाइमली दे देते हैं, जिससे कि आप लोग परेशान ना हो और अच्छे तरीके से अपनी फाइल्स वगैरह सब बना पाओ, ठीक है। यहाँ पे प्रैक्टिकल फोर, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है, इंट्रोडक्शन वगैरह क्या है, ये सारी चीज़ें जो है अच्छे तरीके से मेंशन की है। NIOS के गाइडलाइंस अकॉर्डिंग ही ये प्रैक्टिकल रेडी करवाते हैं आप लोगों के लिए, जिसकी वजह से आपके मार्क्स अच्छे आते हैं। ये पिक का जो है स्क्रीनशॉट आप लोग ले लो जल्दी से, ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। अब बहुत सारे बच्चे जो हैं वो वीडियो देख करके अपने प्रैक्टिकल नहीं बनाना चाहते, ठीक है, क्योंकि उन लोगों को दिक्कत आती है, स्क्रीनशॉट लेना है, फिर उसके बाद पिक प्रिंट आउट निकलवानी है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपको ये सॉल्व प्रैक्टिकल की पीडीएफ मिल जाए तो आप लोग हमारे दिए गए चैनल पे कॉन्टैक्ट नंबर से कॉन्टैक्ट करके नॉमिनल चार्जेस की जो फीस है आप पे करके ये पीडीएफ ले करके अपने प्रैक्टिकल को बना सकते हो। और अगर वीडियो से देख करके आपको बनाने में दिक्कत नहीं है तो आपके पास वीडियो अवेलेबल है, आप देख करके बना सकते हो। प्रैक्टिकल फाइव यहाँ पे, ठीक है, तो देख करके आप बना सकते हो। और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो जॉब के साथ स्टडी करते हैं, टाइम नहीं मिलता उनको कि वो इतना टाइम दे करके अपने प्रैक्टिकल फाइल बना पाएँ, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, हैंड रिटन प्रैक्टिकल ऑर्डर करके मंगवा सकते हो और ये प्रैक्टिकल फाइल जो है आपके दिए गए एड्रेस पर जो है डिलीवर की जाती है, ठीक है। और यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन टेबल है ये सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से बनानी है। ये ना हो कि आप लोग ऐसे ही लिख दो विदाउट टेबल बनाएं, ठीक है, ऐसी गलती नहीं करना, नहीं तो आप लोगों के टीचर्स मार्क्स नहीं देंगे, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। और भी बहुत सारे बच्चों का जो डाउट है कि मैम हमें अपना फ्रंट पेज किस तरीके से बनाना है, तो फ्रंट पेज जो है आप जब यहाँ पे हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करके हमारे टेलीग्राम चैनल पे विजिट करोगे तो आपको जो है फ्रंट पेज डाउनलोड करने के लिए वहाँ से मिल जाता है। टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी जाएगी, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो जाना।
और यहाँ पे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके जब वहाँ पे जाओगे वो पीडीएफ आपको डाउनलोड करने में मिल जाती है और उसमें जो डिटेल्स है फिल करनी है आपको और ऐड करनी है अपनी फाइल्स में, ठीक है। प्रैक्टिकल सिक्स, वो जो फाइल है आपके डिटेल्स के साथ आपको जब प्रैक्टिकल फाइल आपकी बन जाएगी तो आपको उसे फ्रंट पेज में ऐड करना है ताकि टीचर्स को समझ में आए कि हाँ किस बच्चे की फ़ाइल है। अगर विदाउट नेम एनरोलमेंट नंबर आप लोग ऐसे ही दे दोगे फ़ाइल तो टीचर्स को कैसे समझ में आएगा कि आपकी फ़ाइल है, है ना। तो इसीलिए आपकी जो डिटेल्स है वो ज़रूर से मेंशन करना वहाँ पे, ठीक है। पूरी डिटेल्स के साथ वीडियो दी वहाँ पे पीडीएफ दी गई है, सिर्फ आपको फील करना है और कुछ करने की नीड नहीं है और प्रिंट आउट निकलवाना है। ये जितनी पिक्स है आप लोग स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी लो। I hope आप लोगों ने पिक का स्क्रीनशॉट ले लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। और जिस तरीके से दी है चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से अपने प्रैक्टिकल फाइल में लिखनी है। टेबल जहाँ जहाँ बनाए गए हैं इस टेबल को आपको बनाना है, उसके बाद आपको लिखना है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे प्रैक्टिकल सेवन, तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अनदर भी सब्जेक्ट्स जो हैं आपके प्रैक्टिकल, उसकी प्लेलिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग इजीली अपने प्रैक्टिकल फाइल को देख करके बना सकते हो वीडियो, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को वीडियो ढूँढने में जो है दिक्कत आती है, जिसकी वजह से प्लेलिस्ट बना करके रखी गई है, वहाँ से आप लोग इजीली देख करके अपने प्रैक्टिकल बना सकते हो। अगर वहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स अपलोडेड हैं वीडियो तो अच्छी बात है, अगर नहीं अपलोडेड हैं तो कमेंट करके आप हमें अपने सब्जेक्ट, क्लास और मीडियम बता दें, उसके ऊपर भी जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाएगा हमारे उतना जल्दी ही आपकी जो वीडियो है हम लोग अपलोड कर देंगे और आप लोग इजीली अपने प्रैक्टिकल फाइल को बना पाओगे। प्रैक्टिकल एट, जैसे जैसे यहाँ पे बोल्ट की हुई चीज़ें हैं इसे आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे, विदाउट बोल्ट वाली चीज़ें ब्लू पेन से लिखोगे। ये चीज़ें मैं आप लोगों को इसलिए हर बार बता दे रही हूँ ताकि आप लोग कहीं पे भी किसी भी तरीके की माइनर मिस्टेक भी आप लोग ना करो, जिससे कि आपके जो मार्क्स है कट होने के चांसेस रहें, ठीक है। और जब आप लोग प्रैक्टिकल फाइल बनाते हो तो थोड़ा टाइम दे करके और अच्छे तरीके से बनाओ ताकि आप लोगों को जो है अच्छे तरीके की आपकी फ़ाइल रहेगी, दिखने में अच्छे लगेगी, तो क्या है टीचर्स उसमें मार्क्स अच्छे देते हैं, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग। और आप लोगों के पास तो सॉल्ड प्रैक्टिकल की वीडियो है, इजीली आप लोग सिर्फ देख के आपको कॉपी करना है, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग जल्दी से ले लो। और अगर उसमें भी देख करके लिखने में भी आप लोग गलती करते हो तब तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी, है ना। प्रैक्टिकल नाइन यहाँ पे है, जैसे भी सारी चीज़ें जो हैं अच्छे तरीके से हमने मेंशन कर दी हैं। और भी अगर आप लोग चाहते हो कि ऐसी और भी वीडियोस हमारे चैनल पे टाइम टू टाइम आप लोगों को मिल जाया करे तो आप लोग चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस जो है आप लोगों को हमारे चैनल पे टाइम टू टाइम मिलती रहती है, जिससे कि आप लोग अपने एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो पाओगे और बेस्ट मार्क्स लेकर के आ पाओगे, ठीक है।
तो ऐसे और भी वीडियोस जो है टाइमली आपको मिल जाएंगी। अगर चैनल पे नए हो आप लोग तो चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें, दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर किया करो ताकि वो भी स्टूडेंट्स हमारी वीडियो से हेल्प ले करके अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल अच्छे तरीके से बना पाएँ। अब यहाँ पे प्रैक्टिकल टेन, यहाँ पे टोटली हमने आपको टेन प्रैक्टिकल्स प्रोवाइड कर दिए हैं और इजीली आप लोग देख देख कर वीडियो से बना सकते हो, किसी भी तरीके की दिक्कत आपको नहीं आएगी। अगर फिर भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है। लेकिन आप लोग जो है वीडियो को विदाउट स्किप किए देखा करें, ठीक है, क्योंकि आप लोग विदाउट स्किप किए कुछ कुछ चीज़ें हैं स्किप करके आप लोग जाते हो तो काफ़ी चीज़ें हैं जहाँ पे आप स्किप करते हो वहीं पे देखोगे कि आप लोगों के लिए काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है ना। तो वो क्या है आपके यहाँ से मिस हो जाती है, फिर आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हो। तो पहले वीडियो को जो है अच्छे तरीके से देखो आप लोग, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप पूछोगे तो मैं आपके डाउट को जो है क्लियर करूँगी, ठीक है ना। तो वीडियो ज़रूर से देखा करें क्योंकि मैसेज में आपके डाउट्स तो इतने सारे क्लियर नहीं हो सकते, इसलिए मैंने सारी चीज़ें आपको वीडियो में क्लियर कर दी है। और अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोगों को solved T M A sorry solve practical की पीडीएफ मिल जाए तो भी आप हमसे ले सकते हो, और हैंड रिटन भी अगर चाहते हो आप लोग तो ऑर्डर करके मंगवा सकते हो आप फीस पे करके, ठीक है। दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे eight two five zero one two nine nine two zero ये H K N S information का नंबर है। यहाँ से आप कांटेक्ट करके फ़ीस को पे करके अपनी मटेरियल्स ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल और WhatsApp चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ से आप लोग ज़रूर से ज्वाइन हो जाएं। वहाँ पे भी आप लोगों के लिए काफ़ी सारी अपडेट्स रहती है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें।